So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 21 September के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में ऑपरेशन सजग अभ्यास का आयोजन ये किसके द्वारा किया गया? तो आंसर होगा भारतीय तटरक्षक बल। तो तटीय सुरक्षा अभ्यास है जिसका नाम है ऑपरेशन सजग, और इसका आयोजन किसने किया? भारतीय तटरक्षक बल ने, इंडियन कोस्ट गार्ड ने। कहां पे? पश्चिमी समुद्री तट पर। और इस एक्सरसाइज का उद्देश्य था तटीय सुरक्षा को मजबूत करना। इंडियन कोस्ट गार्ड की बात करें, स्थापना होती है इसकी 1 फरवरी 1977, नई दिल्ली में मुख्यालय है और इसका आदर्श वाक्य होता है वयम रक्षाम। और इसके डायरेक्टर जनरल अभी नए बने थे, नाम है राकेश पाल, 25वें नंबर के बने थे। अच्छा, इस क्वेश्चन में कुछ इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस मैं आपको रिवाइज कराऊंगा जिसमें वो सभी ऑपरेशन आपके कवर हो जाएंगे जो 2023 में या पिछले एक डेढ़ साल में आपने पढ़े हैं। जैसे कि ऑपरेशन करुणा की बात करें तो चक्रवात प्रभावित म्यांमार की सहायता के लिए हमने हमने शुरू किया था ऑपरेशन करुणा। एक ऑपरेशन गंगा याद है, यूक्रेन पे जब रशिया ने आक्रमण कर दिया था तो वहां पे भारतीय को वापस लाने के लिए हमने ये ऑपरेशन गंगा शुरू किया था। ऑपरेशन देवी शक्ति, अफगानिस्तान से भारतीय को वापस लाने के लिए हमने ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया था। ऑपरेशन दोस्त, अभी तुर्की और सीरिया में जो भूकंप आया था वहां पे मदद के लिए हमने ऑपरेशन दोस्त चलाया था। और ऑपरेशन कावेरी, युद्धग्रस्त सूडान से अपने नागरिकों को निकालने के लिए चलाया था ऑपरेशन कावेरी, और इसके लिए हमने आईएनएस सुमेधा को भेजा था। ऑपरेशन मेघदूत, तो 1984 में सियाचिन में विजय पाने के लिए हमने ये ऑपरेशन मेघदूत चलाया। Operation all out, Jammu Kashmir में आतंकवादियों को मारने के लिए हमने चलाया। ऑपरेशन पोलो, हैदराबाद को भारत में मिलाने के लिए हमने चलाया। ऑपरेशन ध्वस्त, तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने देश भर में आतंकवादियों, गैंगस्टरों और ड्रग तस्करों के नेटवर्क को लक्षित करने के लिए चलाया था ये ऑपरेशन ध्वस्त। ऑपरेशन मर्यादा, तो उत्तराखंड पुलिस ने धार्मिक स्थलों पर गंदगी फैलाने, हुड़दंग करने वाले और मादक पदार्थों का सेवन करने वालों के खिलाफ चलाया था ऑपरेशन मर्यादा। और ऑपरेशन राहत, तो यमन युद्धगृह में भारतीयों और दूसरे देशों के नागरिकों को यमन से बचाने और वहां से वापस लाने के लिए ऑपरेशन राहत चलाया था हमने। तो इस तरह से ये सारे इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस थे जो आपने Current Affairs में पढ़े हुए पिछले एक डेढ़ साल में, वो सारे मैंने आपको यहाँ पे रिवाइज करा दिए, तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी क्रिकेटर दीपक चाहर के नए ब्रांड का नाम क्या है जो अभी उन्होंने लॉन्च किया? तो आंसर होगा डी नाइन स्पोर्ट्स। तो अभी इंडियन क्रिकेटर दीपक चाहर ने डी नाइन स्पोर्ट्स नाम से अपना खुद का स्पोर्ट्स ब्रांड लॉन्च किया है और यहाँ पे स्पोर्ट्स से रिलेटेड प्रोडक्ट्स आपको मिलेंगे। ब्रांड का लक्ष्य क्या है? युवा और उभरते एथलीटों के लिए किफ़ायती उत्पाद बनाना। तो स्पोर्ट्स से संबंधित जो भी सामान होते हैं आपके, जैसे स्पोर्ट्स के कपड़े हो गए, स्पोर्ट्स का बैट हो गया, ग्लव्स हो गए, जूते हो गए, हेलमेट हो गया, ये सब आपको यहाँ पे मिलेंगे। अच्छा, आपको याद होगा स्मैश के बारे में, आईटीआई लिमिटेड जो कि सरकारी कंपनी है, इसने इस नाम से अभी लैपटॉप और माइक्रो पीसी लॉन्च किए थे। इंडिपेंडेंस, ये क्या है इंडिपेंडेंस? तो रिलायंस ग्रुप ने गुजरात में अपना एफएमसीजी ब्रांड लॉन्च किया था इंडिपेंडेंस नाम से। और उसी तरह रिलायंस रिटेल ने योस्ता नाम से फैशन रिटेल लॉन्च किया था। इस नाम से रिलायंस के अब कपड़े आएंगे, कपड़े बेच रही है योस्ता। और दीपक चाहर के ब्रांड का भी नाम याद रखना, डी नाइन स्पोर्ट्स। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में पाकिस्तान के उनतीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में अभी किसने शपथ ली है? तो आंसर होगा काजी फैज ईसा। तो पाकिस्तान के ट्वेंटी नाइन्थ नंबर के चीफ जस्टिस बन गए हैं काजी फैज ईसा। इनको शपथ किसने दिलाई? तो पाकिस्तान के गवर्नर है, जो कौन है? आरिफ अलवी है। अच्छा, आयशा मलिक का नाम आपने सुना होगा, हमने पढ़ा था, पाकिस्तान की पहली महिला सुप्रीम कोर्ट जज बनी थी ये। वैसे मोहम्मद शहाबुद्दीन की बात करें तो बांग्लादेश के नए प्रेसिडेंट बने ये। और अभी पाकिस्तान के नए कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन बने थे? अनवारुल हक काकर। अच्छा, इसी तरह से अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत के सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन थी, तो आप सब बता दोगे फातिमा बीबी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस कौन है? तो आंसर होगा अभी तक तो कोई नहीं है, लेकिन भविष्य में बन सकती है कौन? बीवी नागरत्न। अच्छा, अगर हाई कोर्ट में चलें, जैसे हाई कोर्ट की पहली महिला जज पूछूं तो आप कहोगे अन्ना चंडी, केरल हाई कोर्ट में थी वो। और हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस पूछूं तो लीला सेठ, हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में। वैसे भारतीय सुप्रीम कोर्ट के आप जानते ही हो पहले चीफ जस्टिस कौन थे? हीरालाल जयकानिया। वर्तमान में तो डी वाई चंद्रचूड़ हैं जो कि पचासवें नंबर के हैं। तो ये चीजें भी याद रखना, स्टैटिक बन जाते हैं आपके। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए कि September 2023 में अपूर्व चंद्रा ने भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी पर एक ई बुक लॉन्च की है जिसका नाम क्या है? तो आंसर होगा पीपल्स जी ट्वेंटी। अपूर्व चंद्रा ये कौन है? ये सूचना और प्रसारण मंत्रालय में सचिव हैं और अभी इन्होंने ही नई दिल्ली में भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नाम से एक ई बुक को लॉन्च किया। इस बुक में भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी की पूरी यात्रा का वितरण बताया गया है। अच्छा, सूचना व प्रसारण मंत्री कौन है हमारे, यानी कि information and broadcasting minister Anurag Thakur हैं, जिनके पास एक और मंत्रालय है। आप बताओ इनके पास एक और कौन सा मंत्रालय है? और जी ट्वेंटी से आपको पता है इसकी अभी सबमिट हो चुकी है, कहाँ पे? नई दिल्ली में हुई थी। कौन सा संस्करण था? अठारहवां। तो ऐसे याद रखना, देखो शुरू से बताता हूं मैं आपको। जी ट्वेंटी की स्थापना 1999 में, इसमें कितने देश शामिल हैं? 19 देश हैं, एक यूरोपियन यूनियन भी है और हाँ अभी अफ्रीकन यूनियन भी इसमें शामिल हो गया। तो अब आप इसे जी ट्वेंटी नहीं जी ट्वेंटी वन कहोगे। अफ्रीकन यूनियन ये Current Affairs में यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। देखो एक तो इसकी स्थापना कब हुई, ये बन जाएगा 1963 में, 55 देश इसमें शामिल हैं। इसका मुख्यालय है अदिस अबाबा इथोपिया में और इसके हेड कौन है? अजाली असोमनी है। वैसे 2023 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत कर रहा है, अठारहवां संस्करण है। अगले साल इसकी अध्यक्षता करेगा ब्राजील और पिछले साल इसकी अध्यक्षता की थी इंडोनेशिया ने। तो यहाँ से ये प्रश्न बन जाता है कि जी ट्वेंटी ट्राइका में कौन-कौन से देश शामिल हैं। तो ऐसा होता है, देखो जो वर्तमान में इसकी अध्यक्षता कर रहा है पिछले साल जिसने की थी और अगले साल जो करेगा वो तीनों देश इसमें शामिल होंगे, यानी कि इंडोनेशिया, भारत और ब्राजील। और इस बार थीम क्या है? Vasudhaiva Kutumbakam, one earth one family one future. Sherpa हमारे हैं अमिताभ कांत। इसके लोगों में एक फूल देखने को मिलेगा जिसमें सात पंखुड़ियां हैं जो रिप्रेजेंट करती है सात महाद्वीपों को और संगीत के सात स्वरों को। तो ये ध्यान रखना आप। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में कैबिनेट ने लोकसभा में महिलाओं को कितने प्रतिशत सीटें देने वाले महिला आरक्षण विधेयक को मंजूरी दे दी है? तो आंसर होगा तैंतीस प्रतिशत। तो पूरी बात मैं आपको बताता हूं। अभी हमारे जो केंद्रीय कानून मंत्री हैं अर्जुन राम मेघवाल, अभी उन्होंने नई संसद भवन के लोकसभा में एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन विधेयक यानी कि महिला आरक्षण बिल, इसको लोकसभा में पेश किया और इस महिला आरक्षण बिल को नारी शक्ति वंदन अधिनियम नाम दिया गया। और इसका उद्देश्य क्या है? लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं की भागीदारी का विस्तार करना, यानी कि महिला आरक्षण को बढ़ाना। और फाइनली ये बिल लोकसभा ने तो पारित कर दिया है, अब इसे आज यानी कि गुरुवार को राज्यसभा में पेश किया जाएगा, वहां पर इस विधेयक पर चर्चा होगी और यहाँ पर भी ये उम्मीद है पास हो जाएगा। उसके बाद ये प्रेसिडेंट के पास जाएगा साइन होने के लिए। और क्या ये पहली बार ऐसा हो रहा है? तो ऐसा नहीं है, ये पहली बार नहीं हो रहा। इस महिला आरक्षण विधेयक को 1996 में संसद में पेश किया गया था, फिर 1998 में, 1999 में भी इसे पेश किया गया पर पास नहीं हुआ। फिर 2010 में ये राज्यसभा में तो पास हो गया था पर लोकसभा में नहीं हुआ। तो कितना प्रतिशत आरक्षण है ये जरूर याद रखना, 33 परसेंट। कहाँ पे? लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए है ये। लोकसभा की बात करें तो ये संसद का निम्न सदन होता है, लोअर हाउस, और यहाँ पे सदस्यों का निर्वाचन जनता के द्वारा यानी कि डायरेक्टली जनता के द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं। और लोकसभा की संरचना ये किस आर्टिकल में बताई गई है? आर्टिकल 81। और लोकसभा में मैक्सिमम सीटें कितनी हो सकती है? 550, पर वर्तमान में 543 है। और लोकसभा सदस्य बनने के लिए मिनिमम एज चाहिए आपको 25 साल। और वर्तमान में जो हमारी सत्रहवीं लोकसभा है उसके अध्यक्ष हैं ओम बिरला, और लोकसभा के महासचिव कौन है? उत्पल कुमार सिंह है। तो ये फैक्ट रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसे पेंगुइन रैंडम हाउस का सीईओ नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा निहार मालवीय को। तो भारतीय मूल के हैं निहार मालवीय, जिनको अभी न्यूयॉर्क स्थित अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन समूह है पेंगुइन रैंडम हाउस, इसका सीईओ नियुक्त किया गया है। तो ये एक पब्लिकेशन कंपनी बुक पब्लिश करती है। और ये किनका स्थान लेंगे? निहार मालवीय, मार्कस डोहले का स्थान लेंगे। अभी आप जानते हो मास्टर कार्ड इंडिया के चेयरमैन बने थे रजनीश कुमार। वैसे जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल बनाए गए थे जनार्दन प्रसाद, और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के डायरेक्टर जनरल बने नितिन अग्रवाल, इनका नाम है। तो ये नाम भी न्यूज़ में थे, इनको भी ध्यान में रखना। बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में भारत ने किस देश के राजनयिक को निष्कासित कर दिया? तो आंसर होगा कनाडा। एक्चुअली में हुआ क्या है, तो एक्चुअली में अभी 18 सितंबर को कनाडा ने भारतीय राजनयिक को निष्कासित कर दिया था। उसके बाद दूसरे ही दिन यानी कि 19 सितंबर को भारत ने भी कनाडा के राजनयिक को, डिप्लोमेट को निष्कासित कर दिया। और ये सब हुआ क्यों, इसके पीछे का कारण क्या है? तो एक्चुअली में मैं आपको बताऊं शॉर्ट में बिल्कुल, तो 2020 में भारतीय सुरक्षा एजेंसियों ने हरदीप सिंह निज्जर नाम का एक व्यक्ति था, उसको आतंकवादी घोषित किया था। क्यों? क्योंकि उस पर भारत के पंजाब में हमलों का समर्थन करने का आरोप है और वे अलगाववादी खालिस्तान नाम से एक स्वतंत्र सिख मातृभूमि स्थापित करना चाहता है और वे खालिस्तान टाइगर फोर्स नामक एक समूह का नेतृत्व करता है और वो कनाडा में रहता है, कनाडा का नागरिक है। लेकिन अभी उसकी हत्या हो गई। हत्या किसने की पता नहीं है, लेकिन कनाडा के जो प्रधानमंत्री हैं, हैं जस्टिन ट्रूडो, उन्होंने क्या कहा कि इसमें भारत का हाथ है, भारत ने उसकी हत्या करवाई है। उन्होंने कहा कि हमारे देश में घुस करके भारत ने उसकी हत्या कर दी, हमारे नागरिक की हत्या कर दी, तो यह हमारे संप्रभुता का उल्लंघन है। और फिर ऐसा कहकर के उन्होंने कनाडा में हमारे डिप्लोमेट को यानी कि राजनयिक को निष्कासित कर दिया। तो फिर दूसरे दिन हमने भी ऐसा कर दिया। तो ये मामला था। देखो कनाडा की बात करें तो इसकी कैपिटल होती है ओटावा, और आपको पता है सबसे लंबी तटीय सीमा वाला देश ये आपका कनाडा ही है। वैसे भारत में अगर बात करें तो सबसे लंबी तटीय सीमा वाला राज्य कौन सा है, तो गुजरात है। वहाँ की करेंसी कैनेडियन डॉलर है और प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो है। और कनाडा में जो मॉन्ट्रियल है वहाँ पे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आपको याद हुआ था कब, 16 सितंबर 1987 में, जिसका संबंध है ओजोन परत संरक्षण से, इसीलिए 16 सितंबर को आपने ओजोन डे मनाया था। और गेहूं की सबसे बड़ी मंडी यह है विनिपेग कनाडा में। और अभी कोप 15 का आयोजन भी ये मॉन्ट्रियल कनाडा में होता है और इसका संबंध किससे है, जैव विविधता से। वैसे मॉन्ट्रियल में ही आपको वाडा का वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का हेडक्वार्टर मिलेगा और इंटरनेशनल सिविल एविएशन का हेडक्वार्टर भी मिलेगा। और एक Current Affairs का प्रश्न आपको और याद दिलाऊं कि कौन सा वो देश है जो प्रत्येक सिगरेट पर मुद्रित चेतावनी लागू करने वाला दुनिया का पहला देश बना था, तो भी आंसर होगा कनाडा। और कनाडा और यूएस के बीच में जो बॉर्डर लाइन है उसको क्या कहते हैं, 49 पैरेलल कहते हैं। तो ये पॉइंट भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ, अभी हाल ही में एचडीएफसी बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में फिर से किसे नियुक्त किया गया, तो आंसर होगा शशिधर जगदीशन को। तो एचडीएफसी बैंक ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा बैंक है और अभी इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं शशिधर जगदीशन, उनको 3 साल के लिए फिर से पुनर्नियुक्त किया गया है। देखो एचडीएफसी बैंक की बात करें पहले, स्थापना होती 1994 में, मुख्यालय मुंबई में है और इसका टैगलाइन होता है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. अभी आपको याद है यूपीआई पर रुपए क्रेडिट कार्ड को जोड़ने वाला पहला निजी क्षेत्र का बैंक ये एचडीएफसी बना था। भारत की पहली इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी की थी एचडीएफसी बैंक ने और अपने ग्राहकों के लिए विजिल आंटी सुविधा भी शुरू की थी एचडीएफसी बैंक ने।
और इसी साल शशिधर जगदीशन को business standard banker of the year 2022 का सम्मान भी मिला था। बाकी अभी आईसीआईसीआई बैंक के एमडी सीईओ फिर से बन गए संदीप बख्शी, बैंक ऑफ बड़ौदा के एमडी सीईओ देवदत्त चंद बने और डीबीएस बैंक इंडिया के मैनेजिंग डायरेक्टर बने रजत वर्मा। ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने किस दिन को व्यापारी कल्याण दिवस के रूप में घोषित किया है? तो आंसर होगा 29 जून को। तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने हर साल 29 जून को यानी कि भामाशाह जयंती पर व्यापारी कल्याण दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। तो इसमें आप इतना ही ध्यान रखो, लेकिन कुछ नए डेज में आपको और याद दिलाऊं तो अभी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 26 नवंबर को विश्व सतत परिवहन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। और अभी 30 मार्च को हमने पहला अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस भी मनाया और 28 जुलाई को अभी हमने पहला ग्लोबल प्लास्टिक ओवरशूट डे भी मनाया था। अच्छा, अब यहाँ पे मैं आपको सितंबर के नहीं बल्कि कुछ ऐसे डेज रिवाइज करवाता हूँ जो अभी हमने एक आध साल पहले से मनाने शुरू किए हैं, तो वो नए डेज हैं, आपको ध्यान भी होने चाहिए। जैसे कि अभी राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस ये मनाएंगे 5 अक्टूबर को। इस्लामोफोबिया डे ये 15 मार्च को घोषित किया गया। मैत्री दिवस 6 दिसंबर को भारत और बांग्लादेश मनाएंगे। उसके अलावा महामारी की तैयारी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 27 दिसंबर को। राष्ट्रीय startup day, national startup day 16 जनवरी। एक पराक्रम दिवस 23 जनवरी को। किसकी जयंती होती है? सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती। वीर बाल दिवस की बात करें तो 26 दिसंबर को। विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस ये हम मनाएंगे 14 अगस्त को, क्योंकि इस दिन भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था। एक जनजातीय गौरव दिवस आप मनाते ही हो 15 नवंबर को। भाला फेंक दिवस हमने शुरू किया 7 अगस्त को। तो ये कुछ नए डेज हैं, इनको भी ध्यान रखना आप। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ कि सितंबर 2023 में किस स्थान पर गांधी वॉक का आयोजन किया गया? तो आंसर होगा जोहान्सबर्ग। तो कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद यानी कि 3 साल बाद साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में गांधी पदयात्रा इसका आयोजन फिर से किया गया। ये इसका वैसे 35वां संस्करण था और इसमें 6 किलोमीटर लंबी पदयात्रा थी जिसमें 2000 से ज़्यादा लोग शामिल हुए। अच्छा, महात्मा गांधी जी से संबंधित कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताऊं जहां से अक्सर एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि आप जानते ही हो 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत लौटे थे, इसलिए 9 जनवरी को हम प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। और इस बार जो प्रवासी भारतीय दिवस समारोह है इसका आयोजन इंदौर में हुआ था, 17वें नंबर का। अच्छा, चंपारण सत्याग्रह ये कब हुआ था? ये 1917 में हुआ था, बिहार में हुआ था।
और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि महात्मा गांधी जी का ये पहला सत्याग्रह था। वैसे आप जानते हो एक प्रश्न अक्सर बनता है एग्जाम में कि महात्मा गांधी जी ने गांधी जी ने असहयोग आंदोलन ये किस घटना के बाद समाप्त करने की घोषणा की थी। वैसे अगर बात करें ये असहयोग आंदोलन जो है ये शुरू कब हुआ था? 1920 में। और फिर फरवरी 1922 में चौरी चौरा घटना जो होती है, कहाँ पे? गोरखपुर उत्तर प्रदेश की घटना है ये। इस घटना में हिंद के बाद महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को 1922 में समाप्त कर दिया था। ये प्रश्न और बनता है कि महात्मा गांधी जी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो बेलगांव अधिवेशन जो हुआ था 1924 में, कहाँ पे? बेलगांव, चूंकि है कर्नाटक में। अच्छा, पूना पैक्ट से भी प्रश्न बनता है जो किनके बीच हुआ? महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के बीच में 1932 में। और किस जेल के अंदर होता है? यरवदा जेल में, जो कहाँ पर है? पुणे में। तो ये मैंने बिल्कुल सेलेक्टेड प्रश्न आपको दो तीन बताए जो अक्सर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। और आपने महात्मा गांधी जी के बारे में कुछ भी पढ़ रखा हो, चाहे थोड़ा सा भी, तो ये प्रश्न आपने जरूर पढ़े होंगे, जरूर सुने होंगे। तो गाइज ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन। और आपके देखो Current Affairs की डेली रिवीजन वाली क्लास हम चला रहे हैं, मॉर्निंग में 4 बजे अपलोड होती है, जिसमें हम जनवरी से लेके अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। मेरी डेली कोशिश रहती है कि 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर मैं आपको लगभग 40-50 क्वेश्चन का रिवीजन करवा दूं। वैसे वहां देखने में आपको कि 25 से 30 क्वेश्चन कराए गए हैं, लेकिन वहां पे एक क्वेश्चन के अंदर जहां पे पॉसिबल होता है, जहां से मैं आपको लिंक करा करके याद करा सकूं, तो 5-10 क्वेश्चन मैं आपको एक्स्ट्रा वहां पे रिवाइज करवा देता हूं। तो इस तरह से अगर आप जोड़ के देखोगे तो लगभग 50-60 क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं 10 से 15 मिनट के अंदर। तो वो क्लास आप जरूर अटेंड करें, क्योंकि ये जो डेली आप Current Affairs पढ़ रहे हो वो बात तो ठीक है, यहाँ तो हम डिटेल में पढ़ रहे हैं, लेकिन वहां पे पॉइंट टू पॉइंट में आपको रिवाइज करवाता हूँ। और रिविजन बहुत जरूरी है ताकि पुरानी चीजों को आप भूलो नहीं। और जहां पॉसिबल होता है वहां स्टैटिक भी मैं आपको बताता हूँ, चाहे कोई कंट्री आ जाए, चाहे कोई ऑर्गेनाइजेशन आ जाए। तो अगर वो क्लास आपने अभी तक नहीं ली है तो अटेंड जरूर करना उसे, क्योंकि वो बाईलिंगुअल है, इंग्लिश में भी है और hindi में भी है। बाकी इनकी क्विज अपलोड होती है आपकी crack exam Application में, PDF भी आपको वहीं पे मिल जाएगी, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अभी मैं आपको कल के Current Affairs का भी क्विक रिविजन करवा देता हूँ। तो पहला प्रश्न पूछा था किस राज्य के होयसला मंदिरों को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया, तो आंसर होगा कर्नाटक। इस तरह से ये 42 नंबर की वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनी है भारत की। फिर पूछा पुराने संसद भवन का नाम क्या रखा गया, संविधान सदन। फिर पूछा भी केंद्र सरकार ये विश्वकर्मा योजना के तहत ऋण पर कितने प्रतिशत की सब्सिडी देगी, 8%। फिर पूछा अभी किस राज्य के अत्रेयापुरम पुथारेकुल्ला को जीआई टैग मिला, जो कि चावल और गुड़ से बनी मिठाई है, आंध्र प्रदेश। भारत में होने वाली पहली मोटो जीपी रेस के टाइटल स्पॉन्सर कौन बना, तो आंसर होगा इंडियन ऑयल। अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस मनाया गया 16 सितंबर।
और एलावेरिन वेलारिवन का संबंध किस खेल से है? शूटिंग से है। अभी डायमंड लीग फाइनल्स यूजीन 2023 में नीरज चोपड़ा ने सिल्वर जीता। किसे सिंगापुर के Lee Kuan Yew exchange fellowship से सम्मानित किया गया? असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा। और फिर पूछा कि राज्य ने अभी किस राज्य ने नमो ग्यारह सूत्रीय कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की? तो महाराष्ट्र। अभी हम कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। और हाँ, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया या भूल गए तो मैंने याद दिला दिया, आप लाइक कर देना और शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ में। तो कल की वीडियो में पूछा था किसे मराठा उद्योग रत्न 2023 से सम्मानित किया गया, तो आंसर होगा नीलेश सांबरे को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।